आज की यह video BA fourth semester geography यानी कि भूगोल की महासंग्राम होने वाली है। जो भी स्टूडेंट आने वाले दिनों में Geography यानी कि भूगोल की परीक्षा देने वाले उनको वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो पिछले वर्षों में कई बार रिपीटेड हैं, इस बार आने की संभावना है। और साथ-साथ में इस वीडियो में क्वेश्चन भी हैं और उसके आंसर भी है, ताकि आपको अन्य कोई वीडियो को देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ना इधर उधर भटकने की आवश्यकता पड़ेगी। सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो कंप्लीट देख लीजिए, जो जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा उनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा और आप परीक्षा देने चले जाइए, क्योंकि इस क्वेश्चन, इस वीडियो में क्वेश्चन भी हैं, आंसर भी हैं और आपको जानकारी भी मिलेगी कौन-कौन से क्वेश्चन जो बार-बार आ रहे हैं इस बार भी आएंगे, ठीक है। तो देख लीजिए, बी आपका द्वितीय वर्ष यानी कि बी ए सेकेंड ईयर है और सेमेस्टर आपका फोर्थ है यानी कि बी ए fourth semester, subject भूगोल है यानी कि Geography और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है आर्थिक भूगोल यानी कि, ठीक है, इकोनॉमिक्स Geography। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है वो है कि कृषि प्रदेश किसे कहते हैं। कृषि प्रदेश, कृषि यानी कि आप लोग तो समझते होंगे ना, खेती, ठीक है। तो कृषि प्रदेश किसे कहते हैं इसके बारे में जानते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भी कई बार आ चुका है। तो कृषि प्रदेश का तात्पर्य यानी कि मतलब उस विस्तृत क्षेत्र से है, मतलब कि उस बड़े क्षेत्र से है जहां कृषि संबंधी दशाओं विशेष रूप से फसलों के प्रकार एवं उनकी उत्पादन विधि में समानता पाई जाती है। मतलब कि उन सभी क्षेत्र से है जहां पर बहुत सारे, ठीक है, फसल हैं वो उगाई जाती है, बहुत सारे जो अलग-अलग तरीके के, जो अलग-अलग वैरायटी के, ठीक है, विभिन्न प्रकार की जो फसलें हैं उनका उत्पादन होता है और सभी जगहों पर समान चीज़ें उत्पादन की जाती है। मतलब जैसे धान है, गेहूं है, मटर है, ठीक है, तिलहन है और भी बहुत सारी जो चीज़ें हैं फसल, ये सब उत्पादन की जाती हों और सभी जगह पर समान हो, ठीक है, उस विस्तृत क्षेत्र में, तो उसको हम एक तरीके से बोलेंगे कृषि प्रदेश, ठीक है, कृषि प्रदेश। उसके बाद इसी में है कि भारत में तापमान, वर्षा, उच्चावच, मिट्टी के प्रकार, फसल एवं पशुओं का सहसंबंध आदि की विभिन्नता के कारण अनेक कृषि प्रदेशों का विकास हुआ है। तो यानी कि भारत में बहुत सारे अलग-अलग क्षेत्र हैं और कहीं पर तापमान ज़्यादा है, कहीं पर कम है, कहीं पर वर्षा ज़्यादा होती है, कहीं पर कम होती है, कहीं की मिट्टी अलग है। इसी तरह विभिन्न जगह की मिट्टी भी अलग-अलग है और हर जगह जो फसलें हैं, ठीक है, एवं पशु जो हैं वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से संबंध है, ठीक है। और ये जो विभिन्न प्रकार के जो अनेक, ठीक है, प्रदेश हैं जहाँ पर कृषि का कार्य किया जाता है, ठीक है, उसको हम कृषि प्रदेश, ठीक है, देश कहेंगे या फिर प्रदेश कहेंगे। और अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग फसलें उगाई भी जाती हैं और अलग-अलग जगहों पर अलग मिट्टी होती है, क्योंकि हर मिट्टी में हर एक फसल नहीं उगाई जा सकती। कहीं पर मान लीजिए गन्ना ज़्यादा होता है तो वहाँ पर हो सकता है कि धान गेहूँ ना हो, ठीक है, कहीं पर धान गेहूँ ज़्यादा होता है तो वहाँ पर ठीक है, सब्जियाँ नहीं उगाई जा सकती। तो इसी तरह सब जगह का जो सिस्टम है अलग-अलग है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका परिचय इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आप लोगों के समस्त कि ध्यान से सुनेंगे, आर्थिक भूदृश्य क्या है, ये क्वेश्चन आ सकता है, तो इसका उत्तर लिखेंगे कि पाउंडस के अनुसार, पाउंडस एक प्रमुख विद्वान है, ठीक है, इन्होंने कहा कि आर्थिक भूगोल भूपृष्ठ पर मानव की उत्पादक क्रियाओं के वितरण का अध्ययन करता है। यानी कि जो भूपृष्ठ है इस पे जो मानव की जो उत्पादक क्रिया है, इस चीज़ के जो वितरण है, इस चीज़ का जानकारी लेता, अध्ययन करता, समझता है। यह क्रियाएं प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक होती है, यानी कि तीन स्टेप पे डिवाइड है, प्राथमिक है, द्वितीय और तृतीय, ठीक है। और ठीक है, जीवाकोपार्जन की विधियों में एक स्थान से दूसरे स्थान पर मिलने वाली समानताओं और विभिन्नताओं का अध्ययन करता है। यहाँ पर जो ये जीविकोपार्जन है, इसका मतलब होता है कि ए, कोई कार्य या फिर व्यवसाय, ठीक है, कोई कार्य या व्यवसाय की विधियों में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो एक जैसी समानताएं मिलती हैं, कोई बिजनेस है, कोई कार्य है जिसमें एक स्थान पर प्लस दूसरे स्थान पर सेम चीज़ें अगर मिल रही हैं, ठीक है, और उनकी विभिन्नताओं, अगर समानताएँ भी हैं और विभिन्नताएँ भी हैं, ठीक है, और इन दोनों चीज़ों का अध्ययन करता है, उसको हम आर्थिक भूदृश्य कहेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार इसकी परिभाषा लिखेंगे। बाकी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप अपने अनुसार भी इसका उत्तर तैयार कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि स्थानांतरणशील कृषि से आप क्या समझते हैं, ठीक है, तो स्थानांतरण कृषि से आपको क्या समझते हैं, ये परिचय आपको देना है। तो आप लिखेंगे कि स्थानांतरी कृषि अथवा स्थानांतरणीय कृषि, इन दोनों का आप लोगों को परिचय लिखना है। तो जीविका कृषि एक प्रकार का, मतलब कि जीविका कृषि एक प्रकार है जिसमें कोई भूमि का टुकड़ा कुछ समय तक फसल लेने के लिए चुना जाता है और उर्वरता समाप्ति के बाद इसका परित्याग कर दूसरे टुकड़े को ऐसे ही कृषि के लिए चुन लिया जाता है। पहले चुने गए टुकड़े पर वापस प्रकृति वनस्पति का विकास होता है। तो इसका कहने का मतलब मैं आपको बता दे रहा हूँ। क्वेश्चन ये कह रहा है कि स्थानांतरणशील कृषि किसे कहते हैं, ठीक है, तो स्थानांतरी या फिर स्थानांतरणीय कृषि दोनों का मतलब एक ही है। तो स्थानांतरणीय का मतलब यही हुआ कि एक स्थान से दूसरे स्थान, ठीक है, वही चीज यहाँ पर बताई जाती है कि जीविका कृषि एक प्रकार, एक प्रकार का मतलब कि जीविका कृषि, ठीक है, जीव की, जीविका कृषि का एक प्रकार है जो आपका स्थानांतरणीय कृषि और स्थानांतरणीय कृषि है, ये जीविका कृषि का एक प्रकार है जिसमें कोई भी भूमि का टुकड़ा, कोई भी भूमि का टुकड़ा जो होता है उसमें कुछ समय तक फल, ठीक है, फल लेने के लिए चुना जाता है। मान लीजिए कि बहुत सारी ऐसी ज़मीन होती है, जैसे कि आप अगर यहाँ पर, यहाँ पर मान लीजिए कि सेब का पेड़ लगाएँगे, सेब का पौधा लगाएँगे, ठीक है, तो आपकी मिट्टी में वो सेब का पेड़ नहीं होगा। वही मिट्टी अगर आप बाहर से लेके आए जहाँ पर आ, सेब होता है, जैसे कि सेब कहाँ पर होता है, ज़्यादातर कश्मीर, जम्मू कश्मीर में होता है, तो वहाँ से अगर आप मिट्टी लेकर आएँगे तो वो मिट्टी अगर आप अपने यहाँ पर आ, यूज करके उस प्लांट को लगाएँगे तो शायद वो पौधा चल जाए, ठीक है। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि भूमि का टुकड़ा कुछ समय तक फसल लेने के लिए चुना जाता है। तो आप लोग कोई टुकड़ा ले सकते हैं जहाँ पर आप वो फसल या फिर वो पौधा लगा दें, ठीक है। और उर्वरता समाप्ति के बाद, यानी कि जब वो पूरी तरह एक्टिव हो जाएगा, पेड़ चलने लगेगा, उसमें फसल आ जाएगी, ठीक है, तो उसके बाद इसका परित्याग कर दिया जाता है, यानी कि उस चीज़ का टुकड़े का परित्याग क्या कर दिया जाता है, यानी कि उस मिट्टी को हटा दिया जाता है, ठीक है। और ऐसे कृषि के लिए ठीक है, ऐसे ही कृषि के लिए चुन लिया जाता है, यानी कि वहाँ जब दूसरा मतलब कि पौधा जब आप लगाएँगे, क्योंकि एक पौधा तो भाई आपकी जो उर्वरता से पेड़ बड़ा हो गया, ठीक है, तो भाई उसका काम खत्म हो गया, क्योंकि जो कैपेसिटी होती है मिट्टी की उस पेड़ ने तो खींच ली, ठीक है। उसके दूसरा आप मिट्टी का टुकड़ा लेकर आए, फिर मिट्टी लेकर आए, ठीक है, तो उसके लिए आप दूसरा कृषि चुन लिए, ठीक है, और या फिर चुन लिया जाता है। पहले चुने गए टुकड़े पर वापस प्राकृतिक वनस्पति का विकास होता है, यानी कि जो आप पहले टुकड़ा जो लेकर आए जिस पे आपने किसका फल मतलब प्लांट पौधा लगाया था, सेब का, ठीक है, तो टुकड़े पर वापस प्राकृतिक वनस्पति का विकास हो जाता है, धीरे धीरे वो विकास होने लगता है कि हाँ भाई ये इस मिट्टी में ये पौधा चलने लगा। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे। स्थानांतरण जिसका मतलब होता है, तो वो कृषि भी ले सकते हैं, आप फसल भी ले सकते हैं, कोई कुछ भी ले सकते हैं जो मिट्टी में उगाई जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ट्रक कृषि से आप क्या समझते हैं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कोई भी क्वेश्चन है उसका उत्तर आपको एक बार में तुरंत नहीं समझ में आएगा। मैं आपको बार बार बोलता हूँ, तुरंत नहीं समझ में आए, कम से कम उस प्रश्न का उत्तर दो बार तीन बार अगर आप पढ़ेंगे समझेंगे तभी आए, क्योंकि एक बार पढ़ने से एक बार समझने से अगर हर चीज़ आ जाती तो हर स्टूडेंट पचहत्तर में पचहत्तर ले आता, ठीक है। तो ट्रक कृषि के बारे में जानते हैं, हालांकि क्वेश्चन बार बार रिपीट नहीं हुआ, लेकिन परिचय जान लेते हैं। ट्रक कृषि में उत्पादित फलों और सब्जियों को काफ़ी दूर स्थित बाजार तक भेजा जाता है। इसमें परिवहन की आवश्यकता पड़ती है। बाजार से कृषि क्षेत्र की दूरी इस बात पर निर्भर करती है कि ट्रक द्वारा रात भर चलने में कितनी दूरी तय होती है। इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम संयुक्त राज्य अमेरिका में किया गया था। यानी कि कोई भी सब्जी है, कोई भी फल है, उसको अगर आप कोई बाजार ले जाएं, कोई मार्केट ले जाएंगे, फिर एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाएंगे कहीं दूर पे या किसी बाजार में बेचते हैं, तो आप किसी न किसी साधन की आवश्यकता पड़ेगी, ज़्यादातर ट्रक का यूज करता है, ठीक है। तो उस ट्रक के माध्यम से रात भर चलने के बाद आपकी जो सब्जी, आपका जो फल है वो दूसरे स्थान पे यानी कि बाजार में, मार्केट में पहुंचता है, ठीक है। तो इस कंप्लीट प्रोसेस को ट्रक कृषि कहेंगे। हालांकि ये जो प्रयोग है सबसे पहले शब्द का, वो सर्वप्रथम संयुक्त राज्य अमेरिका में किया गया था। हालांकि ये कभी बहुत कम आता है, लेकिन मैंने आपको सोचा कि जानकारी होनी चाहिए फिलहाल। शुष्क भूमि कृषि के बारे में जानते हैं। शुष्क भूमि कृषि का ये एग्जाम्पल भी आप लोग देख सकते हैं ताकि आपको समस्याएं ना हो, ठीक है।
शुष्क खेती या फिर शुष्क भूमि कृषि उसे कहते हैं। चलिए जान लेते हैं। शुष्क भूमि कृषि या बरानी खेती सिंचाई किए बिना ही कृषि करने की तकनीकी है। यानी कि जो शुष्क भूमि कृषि है या शुष्क भूमि खेती है, ये बिना सिंचाई किए या फिर बिना सिंचाई किए हुए कृषि यानी कि खेती करने की एक तकनीकी है, जिसको शुष्क खेती या शुष्क भूमि कृषि कहा जाता है। यहाँ पर पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती, बिना आ, पानी के माध्यम से ये खेती की जाती है। यह शुष्क भूमियों के लिए उपयोगी है जहाँ पर मतलब कि पानी नहीं होता है, ठीक है, यानी वह क्षेत्र जहाँ बहुत कम वर्षा होती है। दूसरे शब्दों में शुष्क क्षेत्रों में नमी की अनुपलब्धता में की जाने वाली आधुनिक या वैज्ञानिक खेती शुष्क खेती कहलाती है। यानी कि आधुनिक तथा वैज्ञानिक खेती जो होती है, ठीक है, उसको हम शुष्क खेती कहते हैं। आप सिंपल शब्दों में समझ सकते हैं कि वो स्थान या फिर वो भूमि जहाँ पर कम वर्षा होती है, ठीक है, या फिर नामात्र के लिए वर्षा होती है और वहाँ पर बिना पानी के जो खेती की जाती है, जो भी फल उगाई जाता है या उगाया जाता है, ठीक है, और उसे हम शुष्क भूमि या फिर शुष्क खेती कहते हैं, ठीक है। तो आप इस प्रकार परिचय लिखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गहन कृषि के बारे में जानते हैं। गहन कृषि भी कई बार आ चुका, तो गहन कृषि का आप लोग यहाँ पर उदाहरण देख ही पा रहे होंगे फोटो का, ठीक है, यानी कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा, मतलब कि कहीं पर जगह ना रह जाए, गहन मतलब एक साथ, मतलब कि बहुत ज़्यादा, ठीक है। इसके बारे में परिचय जानते हैं। तो गहन कृषि या सघन कृषि जीविका कृषि का एक प्रकार है जिसे भूमि पर अत्यधिक जनसंख्या वाले क्षेत्रों में किया जाता है। मतलब कि जहाँ पर ज़्यादा जनसंख्या रहती है वहाँ पर ये खेती की जाती है, या श्रम साध्य कृषि है जहाँ उत्पादन को बढ़ाने के लिए अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेशों और सिंचाई का प्रयोग किया जाता है। मतलब कि जहाँ पर अधिक जनसंख्या रहती है और वहाँ पर अधिक मेहनत करके, ठीक है, अधिक मेहनत करके और अधिक उत्पादन किया जा सके, ठीक है, और अधिक उत्पादन करने के लिए बहुत सारी जो ये केमिकल हैं, जैव रासायनिक चीज़ें हैं, इनका निवेश करके प्लस सिंचाई का निवेश करके खे और खादों का निवेश करके वहाँ पर खेती की जाती है, उसको हम गहन या सघन की कृषि के नाम से जानते हैं या फिर कहते हैं। अगला कि आर्थिक भूगोल की परिभाषा दीजिए, क्योंकि यही आपके प्रश्न पत्र का नाम है, तो जान लेते हैं। आर्थिक भूगोल मानव भूगोल की एक प्रमुख शाखा है। क्या है? आर्थिक भूगोल मानव भूगोल यानी ह्यूमन Geography की एक प्रमुख शाखा है, जिसमें भूतल पर यानी कि जमीन पर मानवीय आर्थिक क्रियाओं जैसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर पाए जाने वाली विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है। मतलब कि जमीन से संबंधित है, जिसमें भूतल यानी कि जमीन पर जो मानव होता है ये आर्थिक क्रियाओं जैसे कि मानव आर्थिक क्रियाओं जैसे कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर पाई जाने वाली जो विभिन्न प्रकार की विभिन्नता होती है उसका अध्ययन किया जाता है। मतलब कि हर भूमि एक ही जैसी नहीं होती, तो हर एक भूमि एक स्थान पर दूसरे स्थान पर जो अलग-अलग विभिन्नता पाई जाती है, जैसे कि मान लीजिए कि उत्तर प्रदेश में दूसरी प्रकार की खेती मिलेगी, दूसरे प्रकार के खेत मिलेंगे, और वहीं पर मध्य प्रदेश में जाएंगे, उत्तराखंड में जाएंगे तो वहाँ पर आपको दूसरी, दूसरी प्रकार की खेती मिलेगी, दूसरी प्रकार की जो भूमि मिलेगी। तो उन उत्तर प्रदेश प्लस राजस्थान और राजस्थान के उत्तराखंड या फिर मध्य प्रदेश की जो ज़मीन है उसमें क्या भिन्नता है, क्या अंतर है, ठीक है, उस चीज़ की जानकारी ली जाती है, उस चीज़ का अध्ययन किया जाता है, इसे हम कहेंगे आर्थिक भूगोल, ठीक है। अगला पॉइंट है, अगला क्वेश्चन है कि भारत में लोहा इस्पात उद्योग के बारे में बताना है, या फिर भारत में लोहा इस्पात उद्योग के प्रमुख शहर कौन-कौन से हैं, केंद्र कौन-कौन से हैं, तो जानते हैं। प्रमुख इस्पात केंद्र जैसे भिलाई में है, दुर्गापुर है, बर्नपुर है, जमशेदपुर है, राउरकेला है और बोकारो है, जो पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़ राज्यों में स्थापित है। अन्य प्रमुख केंद्र है भद्रावती, विजयनगर कर्नाटक में, जो कि ठीक है, विशाखापट्टनम जो कि आंध्र प्रदेश में है, ठीक है, सलेम जो कि तमिलनाडु में। यहाँ पर क्या है, ये प्रमुख इस्पात केंद्र है, ठीक है, जहाँ पर लोहा इस्पात उद्योग किया जाता है या फिर सबसे ज़्यादा यहीं पर होता है, ठीक है, ये सब प्रमुख केंद्र हैं। अगला है कि निर्वाह कृषि से आप क्या समझते हैं, तो जब खेती से केवल इतनी उपज होती है कि उससे परिवार का पेट किसी तरह से भर जाए तो उसे खेती को जीविका निर्वाह कृषि कहते हैं। मतलब कि आपके पास कुछ खेत है जहाँ पर आप खेती करते हैं, ठीक है, मान लीजिए दस बीघे है, ठीक है, और दस बीघे में आपको इतनी, इतना ही आपको वहाँ से अनाज या फिर इतनी फसल मिलती है कि सिर्फ और सिर्फ आपका घर चल जाता है, यानी कि आपके घर का जो आ, राशन है, चावल है, गेहूं है, गेहूं से बना आटा है, ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ आपका घर चल जाता है कि हाँ भैया हमें खाने के लिए कम नहीं पड़ेगा, बेचने को नहीं होगा बस, ठीक है। तो जिस भी खेती से सिर्फ और सिर्फ आपका परिवार चलता हो और आपके परिवार का जो लोग हैं उनका पेट ही भरता हो, बेचने के लिए नहीं होता है, तो उस खेती को हम जीविका निर्वाह किसी कृषि कहते हैं। वहीं पर यहाँ पर साफ-साफ शब्दों में लिखा है कि जब खेती से, यानी कि जब खेत से केवल इतना उपज होता है, जब इतनी ही फसल उगती है जितनी आ, परिवार से पेट का, परिवार जो है उसका पेट किसी तरह भर जाए, ठीक है, तो उस खेती को हम जीविका निर्वाह कृषि कहेंगे। इस तरह की खेती जमीन के छोटे टुकड़ों पर की जाती है, आदिम औजार तथा परिवार या समुदाय के श्रम का इस्तेमाल होता है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय इस प्रकार लिखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है निर्वाह कृषि। अब प्रश्न है कि विस्तृत कृषि से आप क्या समझते हैं, तो इसका उत्तर लिखेंगे कि गहन कृषि वह कृषि होती है, यानी कि विस्तृत, ठीक है, वह खेती होती है जहां छोटे से खेतों में किया जाता है, मतलब कि मतलब कि वह खेती, ठीक है, जहाँ जनसंख्या अधिक हो तथा भूमि भी ज़्यादा हो, ठीक है, उसको हम विस्तृत खेती या फिर कृषि कहेंगे। तो विस्तृत खेती या फिर विस्तृत कृषि का मतलब यही हुआ कि वह खेती हुआ फिर वह एरिया या फिर वह खेत जहाँ पर ज़्यादा लोग भी रहते हैं और ज़्यादा भूमि भी हो, ठीक है, तो इसको हम विस्तृत कृषि कहेंगे। वही कहा गया कि वही वह खेती जहाँ पर जनसंख्या भी अधिक हो तथा भूमि भी ज़्यादा हो, उसको हम विस्तृत खेती कहेंगे। या फिर ठीक है, आप लोग कह सकते हैं कि विस्तृत मतलब ज़्यादा खेती, ऐसा भी बोल सकते हैं। अब अगला प्रश्न है कि आर्थिक क्रियाओं का वर्गीकरण, ठीक है, तो आर्थिक क्रियाओं को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक क्रियाएं। इन तीन क्रियाओं में आर्थिक चीज मतलब कि आर्थिक क्रियाओं को इन तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, प्राथमिक क्रिया, द्वितीय क्रिया एवं तृतीय क्रिया, जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे, इनसे जुड़ा प्रश्न हमेशा आता है। अगला प्रश्न है कि औद्योगिक विकास में परिवहन भूमिका के बारे में क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस प्रकार का क्वेश्चन दिखेगा कि औद्योगिक विकास में परिवहन की भूमिका बताइए, ठीक है, ये नोट कर लीजिए। तो वहाँ पर ये प्रश्न आप लिख सकते हैं। हम अपने अनुसार तैयार किए हैं तो यहाँ पर थोड़ा आपको क्वेश्चन पूरा नहीं दिख रहा, लेकिन हम आपको बता दे रहे हैं कि क्वेश्चन है कि औद्योगिक विकास में परिवहन की भू लिखा है भूमिका, ठीक है। ये उत्तर लिखना है कि परिवहन परिवहन की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। परिवहन के द्वारा ही कच्चा माल कारखानों तक पहुँचा जा पहुँच पाता है, यानी कि जो हमारे परिवहन यानी कि जो साधन होते हैं उनके माध्यम से ही जो कच्चा माल होता है वो अलग-अलग कारखानों में पहुँचता है या फिर पहुँचाया जाता है और कारखानों से उत्पाद ग्राहकों तक पहुँच पाते हैं, ठीक है। किसी भी देश में उत्पादित होने वाली वस्तुओं और सेवाओं तथा उनके एक कोने से दूसरे कोने तक आवागमन पर उस देश के विकास की दर निर्भर करती है। मतलब कि अगर आप कोई भी माल एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाएंगे या फिर कोई भी प्रोडक्ट है एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाएंगे तो उसमें आप किसी न किसी माध्यम से ले जाएंगे, ठीक है। वो चाहे आप रिक्शा करें, ट्रेन करें, ट्रक करें, कोई भी आप किसी न किसी माध्यम से ले जाएंगे, ठीक है। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि कोई भी वस्तु है और सेवा तथा उनके एक कोने से दूसरे कोने तक आवागमन यानी कि आने जाने पर उस देश के विकास की दर निर्भर करती है। इसको ही हम कहेंगे, क्या कहेंगे, औद्योगिक विकास में परिवहन की भूमिका, ठीक है। तो बहुत बड़ी भूमिका है, इसी के माध्यम से आप एक स्थान से दूसरे स्थान कोई सामान ले जा पाते हैं। तो इसी प्रकार के प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। हरित क्रांति किसे कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। और प्लस आपको औद्योगिक प्रदेश किसे कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है।
और भूमंडलीकरण किसे कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका भी उत्तर यहाँ पर नीचे लिखा है, ठीक है। तो इसी प्रकार इसमें बहुत सारे प्रश्न इंक्लूडेड हैं और ये सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है। मुझे पूरा भरोसा पचहत्तर नंबर का जो आपका पेपर होने वाला है, ठीक है, ठीक है, उसमें से इस वीडियो पे जो प्रश्न आएंगे करीब करीब पैंतीस से चालीस नंबर के जो प्रश्न हैं इसी वीडियो से आएंगे आपकी परीक्षा में। तो अगर पूरी पीडीएफ अगर आप तैयार कर लेंगे तो पैंतीस से चालीस नंबर कम से कम आपके पक्के हो जाएंगे, ठीक है। बाकी ये पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। Telegram व्हाट्सएप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं। मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें BA 4th semester geography का पेपर चाहिए, मतलब कि question answer पीडीएफ चाहिए, तो आपको सेंड कर देंगे, तो आप लोग वो डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।